Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. So बच्चों, आज हम Class-7 English Supplementary book का सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे, which is bringing up Kari. Bring up करना यानी कि पालना, और करी आपकी स्टोरी में एक एलिफेंट का नाम है। सो राइटर ने कैसे एक एलिफेंट को पाला उसके बारे में ये स्टोरी है। तो चलिए रीड करते हैं। Kari, a 5 month old baby elephant. Kari 5 महीने का एक बेबी एलिफेंट था, एक हाथी का बच्चा था। लिव्स जो रहता था और ग्रो अप कर रहा था, बड़ा हो रहा था, with his 9 year old friend and keeper, 9 साल के अपने फ्रेंड और कीपर के साथ। यानी कि वो जो 9 साल का बच्चा था वो उसका कीपर भी था, उसको टेक केयर भी करता था, उसकी देखभाल भी करता था, प्लस उसका फ्रेंड भी था। Kari doesn't eat much, Kari बहुत ज़्यादा नहीं खाता था। Just about 16 kilograms of delicious twigs a day. Delicious यानी कि टेस्टी, ट्विग्स हम बोलते हैं टहनियों को। एलिफेंट्स क्या खाते हैं? छोटे प्लांट्स या फिर लीव्स, ग्रास या फिर जो ट्रीज हैं उनकी बार्क्स को। सो करी बहुत ज़्यादा नहीं खाता था, सिर्फ, अ, 16 किलो डिलीशियस ट्विग्स उसको चाहिए होती थी एक दिन में। अब ज़्यादा नहीं खाता था क्यों कहा गया है? बिकॉज थर्ड क्लास में एक चैप्टर था आपकी बुक में नंदू के बारे में, वहाँ पर आपको बताया गया था कि एक adult elephant around 100 to 200 kgs food खाता है एक दिन में। तो उसके कंपैरिजन में हम देखें ये कम ही है। प्लेफुल भी था वो एंड सेंसिटिव भी था, यानी कि वो खेलता भी था, अ, फन भी करता था, प्लस सेंसिटिव, दूसरों की फीलिंग्स को समझता भी था। Kari saves a boy from drowning, और उसने एक बच्चे को ड्राउन करने से यानी कि डूबने से बचाया भी। ओके, अभी स्टोरी शुरू होती है आपकी। Kari the elephant was 5 months old when he was given to me to take care of. Kari सिर्फ 5 महीने का एक बेबी एलिफेंट था जब उसको मुझे दिया गया उसकी टेक केयर करने के लिए, उसकी देखभाल करने के लिए। I was 9 years old, मैं 9 साल का था। And I could reach his back, मैं सिर्फ उसकी कमर तक पहुँच पाता था। If I stood on tiptoe. On tiptoe हम बोलते हैं जब आप अपनी हील्स को ऑफ द ग्राउंड रख के अपने टोज के ऊपर, पैरों की उंगलियों के ऊपर खड़े होते हैं। हिंदी में इसको पंजों के बल खड़ा होना बोलते हैं। सो, सिर्फ 5 महीने के एलिफेंट की हाइट ज़्यादा थी 9 साल के बच्चे से, और वो टिपटो पर खड़े होने के बाद उसकी कमर तक सिर्फ पहुँच पाता था। He seem to remain that high for nearly 2 years, लगभग 2 साल तक उसकी हाइट उतनी ही रही। We grew together, हम साथ में ही बड़े हुए। दैट इज प्रोबेबली वाई, शायद इसीलिए ही I never found out just how tall he was, क्योंकि एलिफेंट की हाइट बढ़ रही थी तो साथ साथ राइटर, अ, भी बड़ा हो रहा था, तो दोनों की हाइट साथ में बढ़ रही थी, इसलिए शायद मुझे कभी पता नहीं लगा कि वो कितना बड़ा हो गया है। He lived in a pavilion, वो एक पवेलियन में रहता था अंडर अ थैच रूफ।
रूफ जो थी उसकी थैच थी, यानी कि जो छत थी वो घास फूस की, बांस की बनाई हुई थी, which rested on thick tree stumps. Tree stumps में तने का जो नीचे वाला पार्ट होता है उसको स्टम्प बोलते हैं। तो थिक बहुत मोटे ट्री स्टम्प्स के ऊपर उसको रेस्ट कराया गया था। ऊपर थैच रूफ है और नीचे मोटे स्टम्प्स लगे हैं उनको सपोर्ट करने के लिए, सो that जिससे कि it could not fall, वो गिरे ना, it could not fall in when Kari bumped against the poles as he moved about. जब करी इधर उधर मूव कर रहा हो और बाई चांस अगर वो बम्प, बम्प करना यानी कि टकराना, अगर वो टकरा जाए इनमें से, अ, किसी स्टम्प से तो वो गिरे ना, इसलिए बहुत थिक स्टम्प्स लगाए गए थे नीचे सपोर्ट देने के लिए। One of the first things Kari did was, पहली कुछ चीज़ें जो करी ने की उनमें से एक थी to save the life of a boy, एक बॉय की लाइफ को सेव करना, एक लड़के की जान बचाना। Kari did not eat much, Kari बहुत ज़्यादा नहीं खाता था, बट ही नेवरदिलेस, नेवरदिलेस यानी कि फिर भी, बहुत ज़्यादा वो नहीं खाता था, फिर भी ही नीडेड, उसको ज़रूरत थी forty pounds of twigs a day to chew and play with. Forty pounds twigs टहनियाँ उसको चाहिए होती थी एक दिन में, उनको चबाने के लिए या फिर उनके साथ खेलने के लिए। एक पाउंड में अप्रॉक्स फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी grams होते हैं, यानी कि आधा किलो से भी कम। सो फोर्टी पाउंड्स में लगभग एटीन केजीज होंगे, यानी कि वो खाता ज़्यादा नहीं था, लेकिन उनको च्यू करने के लिए, उनके साथ खेलने के लिए अट्ठारह किलो ट्विग्स तो उसको चाहिए ही थी। Every day I use to take him to the river, रोज़ाना मैं उसको रिवर के पास ले जाया करता था इन द मॉर्निंग, सुबह, फॉर his bath, उसके नहाने के लिए। He would lie down on the sand bank, वो वहाँ पर जाकर लेट जाता था, सैंड रेतीला जो बैंक है रिवर का किनारा है वहाँ पर। While I rubbed him with the clean sand of the river, जहाँ पर मैं रिवर की क्लीन साफ सैंड से, रेत से उसको रब करता था, रगड़ता था फॉर एन आवर, लगभग एक घंटे तक। आफ्टर that, उसके बाद he would lie in the water, वो पानी में जाकर लेट जाता था अंदर रिवर में फॉर अ लॉन्ग टाइम, बहुत लंबे टाइम तक। ऑन कमिंग आउट, जब वो बाहर आता था, his skin would be shining like ebony. Ebony एक पेड़ है जिसकी वुड को यूज़ किया जाता है लकड़ी बनाने में, शाइनिंग ब्लैक कलर की वुड होती है उसकी। सो वो उसकी स्किन बिल्कुल चमकती थी एबनी की तरह। एंड ही वुड स्क्वील, फिर वो स्क्वील करता था, चिल्लाता था। ये इस पिक्चर में आपको वो जगह दी हुई है जहाँ पर एलिफेंट रहता था। ये वो पवेलियन है, ऊपर थैच्ड रूफ है और ये फोर स्टम्प्स लगाए गए हैं ट्री के। विद प्लेजर, अच्छा जहाँ पर वो, अ, उसके बाद वो स्क्वील करता था, बहुत खुशी से चिल्लाता था। As I rub water down his back, जैसे मैं उसकी बैक से वाटर को रब करता था, नीचे उतारता था। Then I would take him by the ear, उसके बाद मैं कान पकड़ के उसको लेकर आता था। Because that is the easiest way to lead an elephant, क्योंकि ये सबसे आसान तरीका है एक एलिफेंट को लीड करने का। And leave him on the edge of the jungle, और उसको जंगल के एज पर, किनारे पर छोड़ देता था। While I went into the forest, मैं जंगल में अंदर चला जाता था। To get some luscious twigs for his dinner, luscious यानी कि बहुत टेस्टी, डिलीशियस, के का सिमिलर ही है, सिनोनिम ही है ये। सो, उसके लिए मैं बहुत लशियस ट्विग्स, टहनियाँ लेकर आया करता था उसके डिनर के लिए। One has to have a very sharp hatchet. Hatchet बोलते हैं कुल्हाड़ी को। सो सो काटने के लिए जो हैचेट है वो बहुत शार्प होनी चाहिए to cut down these twigs, in twigs को कट करने के लिए। It takes half an hour to sharpen the hatchet, और हैचेट को शार्प करने में ही लगभग आधा घंटा लग जाता था। Because if a twig is mutilated, क्योंकि अगर कोई ट्विग म्यूटिलेटेड है यानी कि डैमेज्ड है, टूटी फूटी है, उसको बार बार कट किया गया है, and elephant will not touch it, elephant उसको टच भी नहीं करेगा। एक ही बारी में आपको उसको कट करना होगा, बीच से कटी हुई या टूटी हुई वो नहीं होनी चाहिए। It was not an easy job to get twigs and saplings for Kari. Kari के लिए ट्विग्स, टहनियाँ और सैपलिंग्स, छोटे प्लांट्स लेकर आना कोई आसान काम नहीं था। I had to climb all kinds of trees, सभी तरह के पेड़ों पर मुझे चढ़ना पड़ता था, क्लाइंब करना पड़ता था। To get the most delicate and tender twigs, ताकि सबसे ज़्यादा डेलिकेट, नरम और टेंडर, बहुत कोमल और सॉफ्ट ट्विग्स मुझे मिले। As he was very fond of the young branches of the banyan tree. Banyan tree के जो यंग नई जो ब्रांचेज होती है वो उसे बहुत अच्छी लगती थी। Which grows like a cathedral of leaves and branches. Cathedral एक बड़े से चर्च को बोलते हैं, बट uh, कई बार ऐसा होता है कि ट्रीज इस तरीके से ग्रो होते हैं और ऊपर जाके लीव्स और ब्रांचेस जो है उनकी ऐसे मिल जाती है कि आप नीचे से अगर देखेंगे तो वो एक चर्च की का जो शेप है बिल्कुल वैसे ही दिखता है। एक पिक्चर देख लेते हैं इसकी। देखिए, इसको बोलते हैं cathedral of leaves and branches. Branches और लीव्स ऊपर जाकर इस तरीके से मिल जाती है, उनकी जो कैनोपी है। ये है cathedral of trees. So young branches, नई नई जो ब्रांचेस थी बैनियन बरगद के पेड़ की, जो कि एक कैथेड्रल की शेप में ग्रो होती है, वो बहुत पसंद थी करी को। I was gathering सम, और मैं कुछ गैदर कर रहा था। One spring day in March, March में एक स्प्रिंग के दिन मैं कुछ ये लीव्स एंड ट्विग्स इकट्ठी कर रहा था। When I suddenly heard Kari calling to me in the distance, जब मैंने सुना कि करी मुझे बुला रहा है बहुत दूर से। As he was still young, क्योंकि अभी भी वो छोटा ही था। The call was was like more like that of a baby than an elephant. तो जैसे वो चिल्लाता था करी, उसकी आवाज़ एक बच्चे जैसी ज़्यादा लगती थी, एलिफेंट जैसी कम। I thought somebody was hurting, मुझे लगा कि कोई उसको हर्ट कर रहा है, परेशान कर रहा है, चोट पहुंचा रहा है। So I came down from my tree, मैं पेड़ से नीचे उतरा and ran very fast to the edge of the forest, और दौड़कर फॉरेस्ट के एज पर गया जहाँ पर कि वो एलिफेंट को छोड़कर आता था। Where I had left him but he was not there, लेकिन वो वहाँ पर नहीं था। I looked all over, मैंने चारों तरफ देखा, but I could not find him, लेकिन मुझे वो नहीं मिला।
I went near the edge of the water, मैं पानी के एज किनारे तक गया and I saw a black something struggling above its surface. मैंने देखा कि पानी के सरफेस के ऊपर कोई ब्लैक चीज़ स्ट्रगल कर रही है। Then it rose higher, उसके बाद वो थोड़ी ऊपर उठती है and it was the trunk of my elephant, और ये तो मेरे एलिफेंट का ट्रंक था। I thought he was drowning, मैंने सोचा कि शायद वो डूब रहा है। I was helpless, लेकिन मैं हेल्पलेस था, उसकी हेल्प नहीं कर सकता था because I could not jump into the water and save the 400 pounds of him, क्योंकि मैं पानी में जंप करके 400 पाउंड के हाथी को नहीं बचा सकता। 400 पाउंड लगभग 200, 180 केजीज के अराउंड होता है। Since he was much higher than I, क्योंकि उसका वेट मुझसे बहुत ज़्यादा था। But I saw his back rise above the water, लेकिन मैंने देखा उसकी बैक पानी के ऊपर राइज हो रही थी, कमर ऊपर आ रही थी। And the moment he caught my eye, जैसे उसने मेरी तरफ देखा, he began to trumpet. Trumpet बोलते हैं एलिफेंट स्पेशली जब बहुत लाउड नॉइज में चिल्लाते हैं, चिंघाड़ना जिसको हिंदी में बोलते हैं। सो वो ट्रम्पेट करने लगा and struggle up to the shore, और स्ट्रगल करके शोर किनारे तक आया। Then still trumpeting, अभी भी ट्रम्पेट कर ही रहा था। He pushed me into the water, उसने मुझे पानी में धक्का दे दिया। And as I fell into the stream, उस बहती हुई नदी की धारा में जैसे ही मैं गिरा, I saw a boy, मैंने एक लड़के को देखा lying flat on the bottom of the river. River के बिल्कुल बॉटम में वो बिल्कुल फ्लैट लेटा हुआ था, यानी कि डूब गया था, अनकॉन्शियस था। He had not altogether touch the bottom, पूरे तरीके से वो बॉटम को उसने टच नहीं किया था, मतलब पूरा वो नीचे नहीं गया था रिवर के बॉटम में। बट वॉज समवॉट अफ्लोट, लेकिन बीच में कहीं फ्लोट कर रहा था। I came to the surface of the water, मैं पानी के सरफेस के ऊपर आता हूँ, टू टेक माई ब्रेथ, सांस लेने के लिए। And there Kari was standing, और वहाँ सामने करी खड़ा हुआ है। His feet planted in the sand bank, bank के ऊपर जो सैंड है उसमें उसके पैर उसने प्लांट किए हुए हैं, रखे हुए हैं। And his trunk stretched out, और ट्रंक को आगे की तरफ स्ट्रेच किया हुआ है अपनी सूंड को, like a hand waiting for mine, जैसे कि वो वेट कर रहा है उसके हैंड की कि ये बाहर आए और ट्रंक को उसकी पकड़ के वाटर से बाहर आ जाए। आई डाइव डाउन अगेन, मैं फिर से डाइव करता हूँ नीचे पानी में। And pulled the body of the drowning boy, और वो जो ड्राउन डूबता हुआ जो बॉय था उसकी बॉडी को पुल करके ऊपर लेकर आता हूँ टू द सरफेस, पानी के सरफेस के ऊपर। But not being a good swimmer, लेकिन जो राइटर है वो एक अच्छा स्विमर नहीं था। I could not swim ashore, मैं शोर तक, किनारे तक स्विम नहीं कर पा रहा था। And the slow current was already dragging me down, और जो धीरे धीरे बहता हुआ जो पानी था, फ्लो जो था रिवर का, वो उसको नीचे की तरफ ले जा रहा था फिर से, बिकॉज उसके हाथ में वेट भी था तो वो ड्राउन कर रहा था, वो भी नीचे की तरफ जा रहा था।
Seeing us drift by the current current के साथ उस बहते हुए पानी के साथ हमें ड्रिफ्ट होता हुआ, ड्रिफ्ट यानी कि शोर से दूर जाता हुआ देखकर, Kari who was usually slow and ponderous, Kari जो कि अक्सर स्लो, बहुत धीमा और पॉन्ड्रस, पॉन्ड्रस हम बोलते हैं भारी भरकम, जो अपने वेट की वजह से बहुत क्लमजी होते हैं लोग, तो वैसा करी था। Suddenly darted down like a hawk, एकदम से तेज़ी से वो नीचे आता है एक हॉक की तरह, हॉक यानी कि बाज, एक बाज के जैसे वो बहुत तेज़ी से नीचे आता है पानी में। And came half way into the water, और पानी में लगभग आधे तक आ जाता है। Where I saw him stretch out his trunk again, फिर से मैंने देखा कि वो अपने ट्रंक को स्ट्रेच करता है, फैलाता है। I raised up my hand to catch it, मैं अपना हाथ ऊपर करता हूँ उसके ट्रंक को पकड़ने के लिए। एंड it slipped, और वो स्लिप हो जाती है, फिसल जाती है उसके हाथ से। I found myself going under the water again, मैंने फिर से देखा कि फिर से मैं पानी में नीचे जा रहा हूँ। But this time I found that the water was not very deep, लेकिन इस बार मैंने देखा पानी बहुत ज़्यादा गहरा नहीं था, बहुत नीचे तक ये नहीं गया। So I sank to the bottom of the river, तो रिवर के बॉटम में बिल्कुल नीचे ये पहुंच जाता है। एंड डबल्ड माई फीट, अपने दोनों पैर रखता है, स्टेबलाइज होता है वहाँ पर under me. And then suddenly kick the river bed, और नीचे जो रिवर बेड था, जो बॉटम था रिवर का, उसको किक करता है ज़ोर से। So and so shot upward like an arrow, और एक एरो की तरह एकदम से ऊपर चला जाता है पानी के सरफेस के ऊपर। In spite of the fact that I was holding the drowning boy with my hand, इसके बावजूद भी कि उसने उस ड्राउनिंग बॉय को अपने हाथ में पकड़ा हुआ था, इतना वेट भी था, फिर भी इतनी ज़ोर से इसने किक किया कि वो एकदम से एरो की तरह ऊपर चला गया। As my body rose above the water, जैसे ही मेरा जो शरीर है वो पानी के ऊपर जाता है, I felt a lasso around my neck. Lasso हम बोलते हैं जानवरों को बांधने के लिए, गाय भैंस या घोड़े को बांधने के लिए जो रस्सी उनके नेक के ऊपर बांधी जाती है, तो वैसा ही मैंने कुछ फील किया मेरे नेक के चारों तरफ। This frightened मी, इस बात ने मुझे डरा दिया। I thought some water animal was going to swallow me, मुझे लगा कोई वाटर एनिमल मुझे स्वालो करने वाला है, खाने वाला है। I heard Kari squeaking, squeak करना यानी कि धीमी धीमी आवाज़ में चिल्लाना। तो मैंने देखा कि करी स्क्वीक कर रहा है। And I know it was his trunk, और मैं समझ गया कि मेरी गर्दन के चारों तरफ जो लासू जैसा है वो उसकी ट्रंक है। About my neck he pulled us both ashore, और वो दोनों, हम दोनों को पुल करके खींच के शोर तक, किनारे तक ले आया। Now second part, Kari becomes fond of ripe bananas. Kari को अभी पके हुए केले बहुत पसंद आने लगे। He believes in self help, वो सेल्फ हेल्प में अपनी खुद की मदद करने में बिलीव करता है। Much to the discomfort of his friend, जिसकी वजह से उसके फ्रेंड को कुछ डिस्कम्फर्ट, कुछ परेशानी भी होती है। विथ क्वाइट डिग्निटी, बहुत डिग्निटी के साथ, सम्मान के साथ, Kari accept the chiding. Chiding बोलते हैं डांट पड़ने को, वो डांट को एक्सेप्ट करता है। He knows he deserves, जो कि उसे पता है कि वो ये डांट डिजर्व करता है।
Kari was like a baby Kari एक बच्चे की तरह है, बच्चे की तरह था। He had to be trained to be good उसको ट्रेन करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि क्या अच्छा है। And if you did not tell him when he was naughty और अगर आप कभी नहीं बताएँगे उसको जब वो शरारत कर रहा होगा he was up to more mischief than ever तो फिर वो और ज़्यादा शरारती होता ही जाएगा। जैसे बच्चों को बताना पड़ता है, ये गलत है, ऐसा नहीं करना, ये सही है, वैसा ही करी को भी सिखाना पड़ता था। फॉर इंस्टेंस जैसे कि एक दिन somebody gave him some bananas to eat किसी ने उसको खाने के लिए बनानास दे दिए। Very soon he developed a great love for ripe bananas जल्दी ही उसको बहुत अच्छे लगने लगे पके हुए केले। We used to keep large plates of fruits on a table near a window in the dining room dining room में विंडो के पास हमारे घर में प्लेट्स में, बड़ी सी प्लेट्स में फ्रूट्स रखे होते थे। One day all the bananas on the table disappeared एक दिन सारे केले गायब हो जाते हैं उस टेबल से and my family blame the servants for eating all the fruits in the house और मेरी फैमिली घर के में जो सर्वेंट्स हैं, जो नौकर हैं, उनको ब्लेम करती है कि तुमने ये सारे फ्रूट्स खा लिए। अ फ्यू डेज लेटर कुछ दिनों के बाद द फ्रूट डिसअपियर्ड अगेन फिर से ये जो फ्रूट है बनानाज ये गायब हो जाता है। This time the blame was put on me इस बार जो ब्लेम है वो मुझ पर डाला जाता है। And I know I had not done it और मुझे तो पता ही है कि मैंने तो ऐसा किया ही नहीं। It made me very angry with my parents and the servants इसकी वजह से मुझे बहुत गुस्सा आया मेरे पेरेंट्स पर और घर के नौकरों पर भी for it was sure they had taken all the fruit क्योंकि मुझे तो पता था मैंने तो लिए नहीं है। तो पेरेंट्स ने मुझे ब्लेम कर दिया, मैंने नहीं लिए तो सर्वेंट्स ने लिए होंगे। तो दोनों पर इसको बहुत गुस्सा आता है। The next time the fruit disappeared अगली बार जब फ्रूट्स डिसअपियर हुए I found a banana all smashed up in Kari's pavilion Kari के पवेलियन में मुझे एक बनाना मिला जो पूरा स्मैश्ड अप था, पूरा टूटा फूटा था। This surprise me very much इससे मैं बहुत सरप्राइज़ हुआ for I had never seen fruit there मैंने तो कभी वहाँ पर फ्रूट देखे नहीं थे और जैसा कि आप जानते हैं as you know he had always lived on twigs वो तो ट्विग्स पर ही ज़िंदा रहता था ट्विग्स ही खाता था। नेक्स्ट डे अगले दिन while I was sitting in the dining room wondering अगले दिन जब मैं डाइनिंग रूम में बैठा था और सोच रहा था whether I should take some fruits from the table कि मैं कुछ फ्रूट्स ले लूँ टेबल से। विदाउट my parents permission तो मैं सोच रहा था कि क्या मैं पेरेंट्स की परमिशन के बिना फ्रूट्स ले लूँ। अ लॉन्ग ब्लैक थिंग एक लंबी सी काली चीज़ very much like a snake एक स्नेक के जैसी suddenly came through the window window से आती है और डिसअपियर गायब हो जाती है विद ऑल the bananas ऐसी एक चीज़ आती है ब्लैक कलर की और सारे बनानाज लेकर गायब हो जाती है। तो इसको शायद लगता है कि ये कोई स्नेक है, क्योंकि वो ब्लैक स्नेक जैसी दिख रही थी।
I was very much frightened, मैं बहुत डर गया because I had never seen snakes eat bananas, मैंने कभी देखा ही नहीं था स्नेक्स को बनानाज खाते हुए। And I thought it must be a terrible snake, तो मैंने सोचा कि ये तो बहुत ही भयानक कोई सांप होगा जो, अ, बनानाज खा रहा है। That would sneak in and take fruits, जो कि स्नीक इन करता है, चुपके से आता है और फ्रूट्स ले जाता है। आई क्रेप्ट आउट, अ, क्रीप यानी कि चुपके से बिना किसी को नोटिस किए धीरे से चले जाना, मैं बाहर जाता हूँ of the room. And with great fear in my heart, और मेरे, अ, जो दिल में बहुत ज़्यादा डर था, I ran out of the house, दौड़ के वो बाहर चला जाता है, feeling sure that the snake would come back in the house, और, अ, ये श्योर था कि स्नेक दोबारा से घर में आएगा, ईट ऑल द फ्रूट्स, सारे फ्रूट्स खा लेगा, and kill all of us, और हम सबको मार देगा। एज आई वेंट आउट, जब मैं बाहर जाता हूँ, I saw Kari's back, मैं देखता हूँ कि करी की बैक जो है पीठ मुझे दिखाई देती है, वो disappearing in the direction of the pavilion, और वो पवेलियन की डायरेक्शन में थोड़ी देर के बाद गायब हो जाती है। उसको पता लगता है कि यहाँ से करी गया है। And I was so frightened, और मैं इतना डरा हुआ था, that I wanted his company to cheer me up. तब तक भी बच्चे को शक नहीं हुआ, वो सोचता है कि मुझे शायद करी की कंपनी की ज़रूरत है, उसके साथ की ज़रूरत है, क्योंकि मैं बहुत डरा हुआ हूँ, तो मुझे थोड़ा सा चीयर अप करने के लिए करी के पास में चला जाता हूँ। I ran after him into the pavilion, मैं दौड़ कर उसके पास जाता हूँ उसके पवेलियन में। And I found him there eating bananas, मुझे पता लगता है कि वो वहाँ पर बैठकर बनानास खा रहा है। I stood still in astonishment, astonishment यानी कि ग्रेटली सरप्राइज्ड, मैं हैरानी से वहाँ पर खड़ा होकर उसको देख रहा हूँ। The bananas were lying strewn all around him, चार स्ट्रून यानी कि फैले हुए थे चारों तरफ bananas. He stretched out his trunk, वो अपनी ट्रंक को आगे स्ट्रेच आउट करता है, and reached for one far away from where he was standing. एक बनाना जहाँ पर वो खड़ा हुआ था उससे दूर था, तो वहाँ पर जाकर वो उसको अपनी ट्रंक से उठा लेता है। That instant the trunk look like a black snake, और उस इंस्टेंस पर उसकी जो ट्रंक थी जब उसने उसको स्ट्रेच किया वो बिल्कुल एक ब्लैक स्नेक के जैसी लग रही थी। एंड आई रियलाइज्ड, मुझे रियलाइज हुआ that Kari was the thief, कि करी एक्चुअली में चोर है। I went to him, मैं उसके पास गया, pulled him out by the ear, कान पकड़ के उसको वहाँ से बाहर लेकर आया, एंड जॉयसली, बहुत खुशी से, शोड माई पेरेंट्स, अपने पेरेंट्स को मैंने दिखाया that it was Kari and not I that had eaten all the fruits these many weeks. इतने हफ्तों से करी है जो फ्रूट्स खा रहा है, ना कि मैं। Then I scolded him, फिर मैंने उसको स्कॉल्ड किया, डांटा। For elephants understand words as well as children, बच्चों की तरह ही एलिफेंट्स भी वर्ड्स को समझते हैं। And I said to him, मैंने उससे कहा, next time I see you stealing fruit, अगली बार अगर मैंने तुम्हें फ्रूट को स्टील करते हुए, चोरी करते हुए पकड़ा, you will be whipped. So whip से तुम्हारी पिटाई होगी। विप बोलते हैं चाबुक को। ये है विप, हंटर भी जिसको बोलते हैं। एंड ऑब्वियसली करी को डराने के लिए ही ऐसा बोला गया था जिससे कि वो आगे से चोरी ना करे। ऐसा नहीं था कि एक्चुअली में कोई इससे उसकी पिटाई करने वाला था।
He knew that we were all angry with him. वो जानता था कि हम सब उससे बहुत नाराज़ हैं, बहुत गुस्से में हैं। इवन the servants, यहाँ तक कि घर के नौकर भी, क्योंकि फ्रूट्स वो स्टील कर रहा था और ब्लेम जो सर्वेंट्स हैं उन पर जा रहा था। His pride was so injured, उसका आत्मसम्मान, उसका प्राइड इतना इंजर हुआ that he never stole another thing from the dining room, कि उसके बाद कभी भी उसने डाइनिंग रूम से कोई चीज़ नहीं चुराई। एंड फ्रॉम then on, और उसके बाद if somebody gave him any fruit, कोई भी उसको फ्रूट देता था, he always squealed as if to thank them. वो स्क्वील करता था यानी कि खुशी के मारे चिल्लाता था जैसे कि उनको thank you बोल रहा हो। An elephant is willing to be punished for having done wrong. अगर किसी एलिफेंट ने कुछ गलत किया है तो वो विलिंगली पनिशमेंट ले लेते हैं। But if you punish him without any reason, लेकिन अगर बिना किसी कारण के आप उनको पनिश करेंगे, he will remember it, वो उसको याद रखेगा and pay you back in your own coin, और आप ही की भाषा में आपको जवाब देगा। अगर आपने उसको बैडली ट्रीट किया है वो भी एग्जैक्टली उसी तरीके से आपको ट्रीट करेगा। Okay, next third part is Kari is a fast learner. वो बहुत फास्ट लर्नर था, चीज़ें बहुत जल्दी सीखता था। He masters all signals and sounds he is taught. जो भी साउंड्स, जो भी सिग्नल्स उसको सिखाए गए उन सब में उसने मास्टरी हासिल कर ली। देयर इज़ वन लेसन, लेकिन एक लेसन था जो दो, जबकि एक ऐसा लेसन था that an elephant takes five years to learn, जो कि एक एलिफेंट को सीखने में पाँच साल लग जाते हैं। And Kari is no exception, Kari भी कोई एक्सेप्शन नहीं था, यानी कि बाकियों से अलग नहीं था, उसको भी उतना ही टाइम लगा। An elephant must be taught when to sit down, when to walk, when to go fast and when to go slow. एक एलिफेंट को सिखाना पड़ता है कि कब उसको बैठना है, कब चलना है, कब तेज़ चलना है, कब धीरे चलना है। You teach him these things as you teach a child. जैसे बच्चे को आप सिखाते हैं ऐसे ही ये चीज़ें आपको उसको भी सिखानी पड़ती है। If you say dhat and pull him by the ear, अगर आप धत बोलकर उसके कान खींचेंगे, he will gradually learn to sit down, तो हाथी जो है वो बैठ जाएगा, धीरे धीरे ये सीख लेगा कि अभी उसको बैठना है। Similarly if you say Mali and pull his trunk upward, अगर माली कहेंगे और उसकी ट्रंक को ऊपर की तरफ पुल करेंगे, he will gradually learn, वो सीख लेगा that it is a signal to walk, कि ये एक सिग्नल है उसके वॉक करने का, अब उसको चलना है। Kari learn Mali after three lessons, तीन ही लेसन के बाद माली का मतलब उसने सीख लिया। माली कहोगे ट्रंक ऊपर की तरफ पुल करोगे तो वो चलेगा। But it took him three weeks to learn dhat, लेकिन धत सीखने में कि बैठना है अभी उसको तीन हफ्ते लग गए। He was no good at sitting down, बैठने में वो बहुत अच्छा नहीं था। And do you know why an elephant should be taught to sit down? आप जानते हैं एलिफेंट को बैठ, बैठना सिखाना क्यों ज़रूरी है? Because he grows taller and taller than you, वो आपसे बहुत टॉल, बहुत लंबा हो जाएगा, बहुत ऊंचा हो जाता है। Who take care of him, जो उसकी टेक केयर कर रहे हैं, कई बार वो उनसे बहुत बड़ा हो जाता है। So that when he is two और three years old, जब वो सिर्फ दो तीन सालों का ही होगा, you can only reach his back with a ladder. इतना ऊंचा वो हो जाएगा कि आपको एक सीढ़ी से उसकी बैक तक आप पहुंच सकते हैं, एक सीढ़ी लगाकर। It is therefore better to teach him to sit, sit down by saying धत, तो उसको बैठाना ज़्यादा अच्छा है धत बोलकर, so that you can climb upon his back, ताकि आप उसकी बैक पर क्लाइंब कर सको, उसकी कमर पर चढ़ सको, रादर देन बार बार सीढ़ी लेकर आओ फिर उसकी बैक पर क्लाइंब करो। For who would want to carry a ladder around all the time, कौन एक लैडर लेके सारा टाइम घूमेगा। The most difficult thing to teach an elephant is the master call. सबसे मुश्किल चीज़ जो एलिफेंट को सिखानी है वो है मास्टर कॉल। इसमें क्या होता है, he generally take five years to learn it properly. अच्छे से सीखने के लिए उसको पाँच साल लगभग लग जाते हैं। The master call is a strange hissing howling sound as if a snake and tiger were fighting each other. Master call में क्या होता है, ये एक स्ट्रेंज अजीब सी हिसिंग जो स्नेक की साउंड होती है हिस वाली, या फिर हाउलिंग चिल्लाने वाली साउंड है, जैसे कि कोई स्नेक और कोई टाइगर आपस में लड़ रहे हों। And you have to make that kind of noise in his ear. आपको उसके कान में ऐसी हिसिंग वाली हाउलिंग वाली साउंड करनी होगी। And do you know what you expect an elephant to do when you give him the master call? जब आप उसको मास्टर कॉल दे, उसके कान में हिसिंग और ऐसी हाउलिंग वाली साउंड, चिल्लाने वाली साउंड प्रोड्यूस करे, तो एलिफेंट को क्या करना चाहिए, क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं वो क्या करेगा इस मास्टर कॉल को सुनकर? If you are lost in a jungle, अगर आप किसी जंगल में खो गए हैं, and there is no way out, बाहर जाने का कोई भी रास्ता नहीं है, एंड एवरीथिंग is black, और सब कुछ ब्लैक है, यानी कि रात का टाइम है, एक्सेप्ट the stars above, सिर्फ ऊपर आपको तारे दिखाई दे रहे हैं, you dare not to stay very long anywhere, आपकी हिम्मत नहीं होगी एक जगह आप बहुत लंबे टाइम तक रहे। The only thing to do then is to give the master call. तब एक ही काम आप कर सकते हैं, मास्टर कॉल देंगे आप एलिफेंट को, and at once the elephant pulls down the tree in front of him with his trunk. और मास्टर कॉल सुनते ही एलिफेंट क्या करेगा, अपने सा-, सामने के जो ट्रीज हैं उनको पुल डाउन, उनको उखाड़ेगा। This frightens all the animals away, इससे सभी जानवर डर जाएंगे, वहां से चले जाएंगे। As the tree comes crashing down, जब ट्री क्रैश होके नीचे गिरेंगे, monkeys wake from their sleep, monkeys उनकी नींद से उठ जाएंगे, and run from branch to branch, एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच पर वो जाने लगेंगे। देखिए ये होता है मास्टर कॉल में, क्योंकि ये जंगल के आसपास रह रहे हैं, बाई चांस अगर कभी ऐसा हो जाए तो एलिफेंट इनको प्रोटेक्ट कर सकता है। सभी जंगली जानवर भाग जाएंगे इसको देखकर, मंकीज चले जाएंगे। You can see them in the moonlight, moonlight में, चांद की रोशनी में आपको दिखाई देगा कि मंकीज एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच पर जा रहे हैं। And you can almost see the stags running in all directions below. नीचे आपको दिखाई देगा कि सभी स्टैग, स्टैग हिरन को बोलते हैं, मेल डियर जो है उसको। सो हिरन इधर उधर एक दूसरी डायरेक्शन में सभी दिशाओं में दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं। You can hear the growl of the tiger tiger का ग्राउल करना गुर्राना आपको सुनाई देगा इन द डिस्टेंस बहुत डिस्टेंस बहुत दूर से। इवन ही इज़ फ्राइटेंड यहाँ की यहाँ तक कि वो डरा हुआ होगा कि पता नहीं जंगल में क्या हो रहा है कि ट्रीज गिर रहे हैं। Then the elephant pulls down the next tree उसके बाद अगले ट्री को वो पुल करेगा द नेक्स्ट अगले को एंड द नेक्स्ट उसके अगले ट्री को। So you will find that he has made a road और इस तरीके से वो एक रोड बना देगा right through the jungle straight to your house जंगल से आपके घर के, घर तक जितने भी ट्रीज उसको मिलेंगे, वो सबको उखाड़ता जाएगा और एक रोड जैसी बना देगा। ये है मास्टर कॉल के बाद ये होता है। ओके सो ये थी आपकी स्टोरी जिसको लिखी है धन गोपाल मुखर्जी ने। ये एक्चुअली एक नॉवल है पूरी जिसका नाम है करी द एलिफेंट उसका एक पार्ट यहाँ पर आपको गिवन है। होपफुली स्टोरी आप सभी को समझ में आ गई होगी। क्वेश्चन आंसर्स हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। That's all for now. Thank you so much for watching.